हेलो एवरीवन तो यहां मैंने तीज का प्रशाद बनाना शुरू कर दिया है तो यह मैं सीदे के लिए आटा निकाल दे रही हूँ तो कि साफ आटा नहीं था तो मैंने नया मंगाया आटा तो निकाल दे रही हूँ पॉलिथिन में अच्छा दाल चावा, लालू नमक सब मैं ये पहले निकाल दिया है और इधर में पूरी के लिए आठा निकाल दे रही हूं और उसको मैं भी सानूंगी तो आप लोग दिखा रही हैं वीडियो में लगतार वीडियो में बने रहिएगा आप लोग छोटी पूरिया बनाऊंगी 24 पूरी बनेगी और साथ एठी गोठी हमारे हाँ चड़ती है वो बनाएंगे हम और इसकी आटे की लपसी बनती है हलवा ये भी चड़ता है तो और जगा कहीं लोग कुछ और तरह का बनाते हैं लेकिन हम जो सुरू चड़ाटे आ रहे हैं उसको ही बनाएंगे तो ये देखी मैं चलनी को एक बार जरूरी होता है आटे को साफ करना हूँ यसे साफ रहता है अटा लेकिन फिर भी हमारा मन नहीं माल रहा है हम निकल लाओ एक बार चलनी से साफ कर दे हाटे को और इसमें मैं जो है चाल के इसको सानूंगी और सानने के बाद इसकी छोटी-छोटी पूरिया बनाऊंगी यह मैं आटा सान रही हूँ और इस पीछले ब्लाग में मैंने आपको पूजा का सबसमान दिखा ही दिया था कि मैंने क्या क्या टीज की शौपिंग की थी तो वह सब मैंने आपको वीडियो जो है अपना डाल दिया है आप तो गुसको जाकर देख लीजma में और इसको मैं सान के और इसकी छ önकी छोटी-छोटी निवज बन जो है सभी क्या सबसे पहले मैं आइठी गोठी बनाओंगी साथ आईठी गोठी इसमें निकाल दे अदर इसके बाल मैं सबसे पहले ऐठी गोठी मैं करऊंगी साथ बनाओंगी और दिखाते है बना कि कैसे बनाते हैं अम इस dóna बहुत इस nelbonna लेकogn ठोटी शुटी तो आइठी गोईठी हम लोग सुरूप चड़ाते हैं तो हम लोग इसको जो है भगवान का रूप प्रशाद का एक मानते हैं और इसको हम लोग हमेशा चड़ाते हैं जैसे करवा चौत पर चड़ता है चांद सूरज जैसे इसमें अइठी गोईठी चड़ता है और दोस्तों बहुत सारे लोग जो है बहुत प्रकार का बनाते ह lizard 2 लेगी इसके बाद मैं इसको फ्राइ करूंगी जैसे पूरी तलेंगे उसी तरीके से यहाइभी फ्राइ Sum Pour प्रिशाद भगवान का दर्बार में चड़ता है तो यह देखे मैं पहले लोई कार दे रहे हूं ताके मैं बेलने में जी रहे तिधर यह देखे मैं बना रही हूं पूरी और आप जादा भी बना सकते हैं आप खा भी सकते हैं अलग से रख के बाद में लेकिन हम अपना प्रिशाद के तरह ही जो है यूज़ करते है तो प्रिशाद की हिसाब से बना रहे हैं और यह छुटी छुटी बहुत तेस्टी भी लगती दोस्तों सुबह खाई प्रशाद की रूप में खाएंगे तो जैसे भगवान का अशिरवाद हो जाता है इसमें ति बहुत ही हलुआ यह बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में इस तरह देखें मैं सारी पूरी बेल दे रही हूं अब एक साथ बेलूंगी सब कुछ कर कि तब मैं जाओंगी फ्राई करने क्योंकि बार बार जो है गैस जलाओ फिर इसको ठंडा हो जाता है कड़ाई तो दोस्तों आपको अगर कहीं पर अगल बगल या घर में प्रशाद जादा बनाना है या देना है तो इसमें आप जादा निवच बना सकते हैं और हम तो तीन कि 3 फल हमेसा चढ़ाते आया तो कई जगह लोगों ने कहा कि 5 फल चढ़ाता है लेकिंहम लोग अपकि हमने सोचा कि हमेसा जह हमने 3 फल चढ़ाया क्योंकि 3 यह होता है डुई जहते है एक अधशी पे देखे ठीट में की चीज चड़ता है कि सब चीज तो लोगों ने कहा कि पांच-पांच होता है लेकिन हम सुरू से तीन चीज फल चाहते आ इधर देखे, मैं पूरी फ्राई कर दे रही हूँ, अब देखे, फूली फूली पूरी मेरी निवस फ्राई हो रहा है, इसको मैं सारी पूरी फ्राई कर दे रही हूँ, उसके बाद में देखे, एक ठाली में निकाल दे रही हूँ, आप चाहें, तो इसमें ज़्यादा बाद कि लोग उसको खा लेते हैं भूजन के रूप में तो इसलिए आप जो है इसमें ज्यादा भी पूरी बना के रख सकते हैं लेकिन हमारे अब दो ही लोग हैं तो हम बाद में ही बनाएंगे और क्योंकि आटा रखा है बचा हुआ इसी का तो इसको देखे मैं निकाल दे रही इससे लगातार पूरी पूरी में चृन नूगी और इसके बाद यह हलुआ आते का बनादे रही हैं क recommending इसमें आते का ही हलुआ चड़ता है आत शुद्ध माना जाता तो कोई भी धाम में आप जाए तो वहां आते का ही हलुआ लेकर जाएए क्योंकि आता सभसे सुद्धिय गया है तो इसमें मैं पूरी पूरी पर्ण्रे के बाद में इसमें पर्थन बचा था उसें को मैं अलवा बनाओंगी और इसको मैं प्त करोंगी और सुबह इन्हीं का ही भोग लगाओंगी जो हलवा बचेगा मिठाई वेग merryLично में हमेशां मैं सब्सके हरु ने इनी का जो है हल्वा सुबह मैं भोग लगा कि उन लोगों को तब मैं बिदा करूंगी घर से तो आप लोग जो है पिछले ब्लाग में मेरा जो है कापी राइट को जैसे डिलीट हो गया ने इसमें पूरा हमने दिखाया है लेकिन मैं फिर से इसको जो है वीडियो बना रही हलका से लग भी गया है क्योंकि अकेले करना होता है इदर मैं चीमी साफ निकाल दे रहे हम हल्वा में डालने के लिए और यीए हाथ से ही अंदाज लग रहा है कि कम ज़्यादा अपना हो जाता है क्योंकि पम्सक्री ब्लाइब ब्राबर में चला के बादा पानी डाल दे पर बढ़ियां मेरा तैयार हो जाएगा थोड़ी देर में यह चीन ही हमें कम लग रहा था तो मैंने का एक मुठी थोड़ा और डाल देते हैं तो इसके बाद यह देखिए हल्वा बनके तयार हो रहा है तो देखे मेरा प्रशाद बन गया है जो साम को मैं भूग लगाउंगी तो इसमें आते की लपसी है हल्वा यह चढ़ाते हैं हम एठी गोठी जो बना के हमने आभी आपको दिखाया है यह नेवज है चौविस पूरी है बारा बारा दो जगा पे रखी गुई है इसमें हमें एक जोड़ा जो है पूरा बारा पंडित को देंगर एक जोड़ा घर प्रशाद के रूप में रोकेंगे और यह कच्चा चना है इसको जो है इसमें चहाया भी जाएगा इसमें जो हम कथा पढ़ेंगे उसके साथ भी इसको डाल डालके इसमें हम लोग पूजा करते हैं उसमें गोरी गड़े इस पे तो वीडियो आपको कैसा लगा तो वीडिय शेयर और सस्क्राइब प्लीज एक बार मैं फिर बार बार दो राउंड गी करते रहिएगा और कैसा लगा ये जरूर बताईएगा